आज हम बनाने वाले हैं एक मीनी वाटर मोटर वीडियो पूरा एंड तक देखिए एंड वीडियो अच्छे लगे तो लाइक करना और चैनल में नहीं है तो सब्सक्राइब करते ना दोस्तों इस वीडियो के बारे में कोई भी सवाल हो तो आप कमेंट सेक्शन में जुरूर करूंगा उसका तो चलिए वीडियो सुरू करते हैं दोस्तों यह मोटर बनाने के लिए जो जुरूरी चीज़े चाहिए वह यह है यावे दोस्तों कोई भी एक बोटल का धकन चाहिए अपनों को कैप चाहिए वह हम इस तरह से मार्किंग कर लेंगे और इसको कट करेंगे अब देख सकते हैं यहां पे मैंने एक वोल्डिंग का ठकन लिया है इसका जो उपर ही हिस्सा है उसको हम अराम से कट करेंगे और जो बाहर ही हिस्सा है उसको हम ब्लेड बनन में काम आएगा तो उसको आप दियान से कटी है देखिए देख सकते हैं इस तरह कुछ काटना है ठीक है उसके उपर जो डीस जैसा है उपर हिस्सा उसको हम थोड़ा सा स्मूध कर लेंगे कट करते हैं कि इस तरह अब हमारे पास जो उपर हिस्सा था बचा हुआ उसको हम थोड़ा सा स्मूध करेंगे ठीक है एक्वेल कर लेंगे उसके बाद इसको हम एक्वेली इसका जो आधा इसका हे इसको हम इस तरह से इसको कट करेंगे ब्लेड की तरह आवे कि अ झाल झाल कुछ इस तरह से कट करना है और देखिए देख सकते हैं मैंने यहां पर कट करके रहना है और देखना हर एक इक इक्वेली कट हो उसके बाद हम सेंटर में इसका होल करेंगे तीन से अब इसको ग्लू की मदब से हम उसको जिपका देंगे बाद में इसके ओपर ग्लू गन लगाएंगे ठीकें कि अधो कि अधिया यह ओवरीं के साइड वाला एक्सारा हिस्सा कट कर लेता हूं कि अधोल अधोल ठीकें काम तो अभी जो पहले वाला जो गैप था हमारे पास उसको हम उसके उपर बीठाने के लिए पीछे एक होल बनाएंगे जैसे के मोटर का जो पीन है वो सामने की तरह पाए लाइटर के मदद से मैं थोड़ा नरम कर लिया प्लास्टिक और फैन के सेंटर में भी होल करना है ताकि वह पीन अंदर जाए पर पहले वाला जो कैप है इसको हम फैन के नाप्स लेके उसको हम कट कर लेंगे एक्स्ट्रा हिस्सा अ कर दो पाइप को कुछ इस तरह हम क्रॉस में कट करेंगे ताकि वो कैप में बैठे सही तरीके से करेंगे ताकि वो पाइप में लगा सकते हैं अब हम बॉड़ी के फे उसमें हम एक होल बनाएंगे ताकि वो पाइप उसमें लगा सकते हैं अब हम बॉड़ी का सेकेंड इससा बनाने वाले सामने कोई भी एक प्लास्टिक का प्लेट लेना उसको सामने वाला जो पहला हमारा केप था उसके उपर रखिए उसका नाप ले लेने का उसके बाद उसको साइट से राउंड कट करना है ठीक है कुझी इस तरह आप अब दूब के मतल से हम पहन को फीक्स करेंगे ताकि वो एक्दम फीक्स हो जाए है हीले ना अब यह मोटर को फीक्स करेंगे में बोडी के साथ बीच में मैंने एक रबर का कसकेट जैसा रखा है ठीक है वो आपको को फोल्टिंस के कैप में मिल जाएगा अब लू के मदद से मैंने यहां पे मोटर को फिक्स करा उसके बाद इसके अंदर हम वो फैन को एड़ करेंगे यहां मैंने फैन को एड़ कर लिया अभी इसका हम बैटरी से टेस्टिंग करेंगे मैंने यहां पे पूराने चार्जर लिया एक अब चाहिए तो बैटरी से भी चावा सकते इसको अब कर दो में यहां अपैराज कर दो करेंगे प्राजर बदारी से अंपिता है कि अधिता है अब होड़ ग्लू के मतलब से मैंने डखकन को एटच कर दिया सामने वाला ब्लॉक हो गया से सामने जो फोल दिख रहा है उसमें हम एक पाइप लगाएंगे ताकि वो इनलेट हो पाइप हमने लगा दिया अभी आउटलेट का हमने होल करके रखे थे वो पाइप ठीक्स करेंगे इंदर इधर एक द्यान रखना जिस तरफ फैन का फ्लो होगा उस तरफ वो पाइप का डारेक्शन होना चाहिए उल्टा नहीं लगाना वो थोड़ा द्यान रखना ठीक है काईज यपिन रखना राखना इंदर कि यह प्याइब को मेंने थोड़ा सॉपट बनाने के लिए बंड किया जाहे तो आप कर सकते या नहीं भी कर सकते हो इत कि अ थुच आउ अ कि कि अभी हमारा वाटर मोटर बिल्कुल तयार है आपके सामने गाइस वीडियो अच्छा लेगे तो लाइक जोरू कर देना और कोई भी सवाल हो तो कमेंट सेक्शन में जोरू बताना और सेयर भी करना वीडियो अच्छा लेगे तो और चैनल में नहीं हैं तो सब्सक्राइब करके जाना गाइस और बेल आइकन भी प्रेस कर देना ताकि मेरा अपडेट किया हुआ वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचे थेंक्यू गाइस हैवे नाइश डिए